नमस्कार, तो आज हम डिस्कस करेंगे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के शिमला प्रवास के बारे में। महात्मा गांधी जब जब शिमला आए थे उन सभी विजिट के बारे में जानेंगे और कुछ और बातें भी महात्मा गांधी के बारे में जानेंगे। देखो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड हम जान लेते हैं महात्मा गांधी के बारे में। आपको पता होगा महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 को हुआ था। महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका गए थे 1898 में। साउथ अफ्रीका से वापस इंडिया आए थे जनवरी 1915 में और इनकी जो मृत्यु मृत्यु थी वो हुई थी 30 जनवरी 1948 में। ये बेसिक बेसिक बातें हैं महात्मा गांधी के बारे में, तो ये आप याद रखिएगा। और अभी तक अगर आपने टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लें ताकि आपको इंपॉर्टेंट वीडियोस की पीडीएफ वहाँ पर मिल जाए। तो बात करते हैं कि महात्मा गांधी सबसे पहली बार शिमला कब आए थे। महात्मा गांधी जो थे वो सबसे पहली बार 12 मई 1921 में जो था वो शिमला आए थे। जब ये 12 मई 1921 में शिमला आए थे तो उस टाइम इनके साथ मदन मोहन मालवीय आए थे और लाला लाजपत राय आए थे। ये शिमला क्यों आए थे? तो ये लॉर्ड रीडिंग के साथ मिलने के लिए जो था उस टाइम शिमला आए थे। लॉर्ड रीडिंग के साथ बातचीत करने के लिए शिमला आए थे। ये इनका पहला दौरा था। और रुके कहाँ पर थे? तो ये शांति कुटीर भवन में रुके थे। ये जो शांति कुटीर भवन है ये डिस्ट्रिक्ट शिमला के चक्कर के समीप जो है वो स्थित है। डिस्ट्रिक्ट शिमला में एक चक्कर नामक जगह है, उस स्थान के साथ ही कहीं पर ये शांति कुटीर भवन जो है वो स्थित है। 12 मई 1921 में जब महात्मा गांधी शिमला आए थे तो उन्होंने कालका शिमला रेल लाइन की जो था यात्रा भी की थी। इनके साथ यात्रा करने के लिए मदन मोहन मालवीय जो थे वो साथ गए थे। तो ये कुछ बातें हैं पहले दौरे के बारे में। उसके बाद दूसरा दौरा जो महात्मा गांधी का हुआ वो एग्जैक्टली 10 सालों के बाद हुआ। 13 मई 1931 को दूसरी बार महात्मा गांधी शिमला आए। देखिए, जब दूसरी बार महात्मा गांधी शिमला आए तो ये फायर ग्रोव बिल्डिंग में जो था वो मिलने के लिए गए। इस बिल्डिंग में आकर ये रुके। ये बंगला जो था ये लाला मोहन लाल का था। जो जाखू है आपका, जाखू के समीप ही ये बंगला स्थित है। अच्छा, दूसरी बार जब ये शिमला आए थे तो ये क्यों आए थे? तो उस टाइम के जो गृह सचिव थे जिनका नाम था एच डब्ल्यू एमरसन, तो एच डब्ल्यू एमरसन से भेंट करने के लिए ये आए थे। और जब ये भेंट करने के लिए गए थे तो शिमला में एक एवेलॉज बिल्डिंग है, एवेलॉज बिल्डिंग में इन्होंने उनके साथ भेंट की थी। और देखो 14-15 मई को इन्होंने बहुत सारे लोगों को जो था वो आर्य समाज मंदिर और ईदगाह मैदान में जो था वो एड्रेस भी किया था, उनके साथ बातचीत भी की थी। ये इनका सेकंड दौरा था। उसके बाद जो तीसरा दौरा इनका था वो था 13 मई 1931 को, तेरह तेरह जुलाई 1931 को। 13 जुलाई 1931 में जब महात्मा गांधी शिमला आए तो ये लॉर्ड विलिंग विलिंगडन से मिलने के लिए आए थे। लॉर्ड विलिंगडन से मिलने के लिए जब ये आए थे तो ये वाइस रेगल लॉजे वाइस रेगल लॉजे में मिलने के लिए गए थे। आपको पता है वाइस रेगल लॉजे के बारे में मैंने एक पोस्ट भी किया था, फेसबुक इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पर भी किया था, फिर दोनों पर पोस्ट किया गया था। ये जो वाइस रेगल लॉजे बिल्डिंग है इसके बारे में चलो फिर भी हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं।
आज़ादी से पहले जो था ये बिल्डिंग राष्ट्रपति निवास के रूप में यूज़ की जाती थी, राष्ट्रपति निवास यहाँ पर होता था। परंतु 1964 में इसे जो था वो Indian Institute of Advance Study के रूप में बदल दिया गया। 1964 में ये बिल्डिंग जो था वो हेनरी इरविन के द्वारा डिज़ाइन की गई थी, मतलब इसके आर्किटेक्ट जो थे वो हेनरी इरविन थे। 1884 से लेकर 1888 के बीच में इस बिल्डिंग का निर्माण जो था वो हुआ था। ये वाइसरेगल लॉज बिल्डिंग जो है, इस बिल्डिंग के बारे में आप थोड़ा थोड़ा सा याद रखिए। रिवाइज हो जाता है इस तरह से, जब ये 13 जुलाई 1931 को शिमला आए तो उस टाइम ये फायर ग्रोव बिल्डिंग में ही आकर रुके। दूसरी बार भी ये फायर ग्रोव बिल्डिंग में ही आकर रुके। उसके बाद जो तीसरा दौरा महात्मा गांधी ने किया वो किया 25 अगस्त 1931 को। 25 अगस्त 1931 को जब महात्मा गांधी शिमला आए तो उनके साथ जो था वो काफ़ी लोग आए। जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज थी वो कौन कौन सी थी? वल्लभ भाई पटेल इनके साथ आए, एम ए अंसारी इनके साथ आए, जवाहरलाल नेहरू इनके साथ आए, प्रभास शंकर पटानी इनके साथ आए। तो ये सभी लोग इनके साथ आए थे। फिर ये रुके कहाँ पर? तो ये रुके थे कार्टन ग्रोव बिल्डिंग में। ये जो कार्टन ग्रोव बिल्डिंग है ये कहाँ पर स्थित है? ये कार्टन ग्रोव ग्रोव बिल्डिंग जो है ये कहीं विधानसभा के समीप जाकर जो है वो स्थित है। तो यहाँ पर ये रुके थे। ये था इनका 25 अगस्त 1931 का दौरा। 25 अगस्त 1931 के बाद ये आए 4-5 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में। ये दौरा भी इनका इम्पोर्टेंट था। इस टाइम इन्होंने जो था वो मेंडलीव, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गलत लिख दिया है, ये मनोर विले है, ये मनोर विले बिल्डिंग में आकर जो था वो रुके थे। ठीक है, ये मनोर विले बिल्डिंग जो है ये किसका रेजिडेंस है? ये रेजिडेंस है राजकुमारी अमृत कौर का। तो उस टाइम राजकुमारी अमृत कौर का ये रेजिडेंस था, समरहिल, समरहिल के समीप स्थित है। अगर आपने कभी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी विजिट की है तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के साथ ही ये जो है मैं मनोर विले बिल्डिंग लगती है। ठीक है, ये मनोर विले बिल्डिंग है, इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा, मैं इसको ऐसे करेक्ट कर दूंगा आगे। देखो मनोर विले बिल्डिंग जो है इसके बारे में थोड़ा सा जान लो। ये बिल्डिंग जो है ये वर्तमान टाइम में अगर आप देखेंगे, वर्तमान समय में आप देखेंगे तो ये बिल्डिंग जो है वो अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के अधीन है। तो ये आप याद रखिएगा, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के अधीन ये प्रेजेंट टाइम में बिल्डिंग है। राजकुमारी अमृत कौर के बारे में आपको पता है, ये भारत की, स्वतंत्र भारत की पहली महिला स्वास्थ्य मंत्री थी। ठीक है, ये आपको पता ही होगा। 1940, 1945, 1946 जब ये महात्मा गांधी शिमला आए तब भी इन्होंने इस मनोर विले बिल्डिंग को विजिट किया था। ठीक है, उसके बाद जो सेकंड टाइम जब ये शिमला आए उसके बाद 27 सितंबर 1940 को, जब ये 27 सितंबर 1940 को शिमला आए थे तो उस टाइम ये राजकुमारी अमृत कौर के बड़े भाई थे, जिनका नाम था राजा रघुवीर सिंह। तो राजा रघुवीर सिंह का जो निवास स्थान था चैडविक बंगलो, चैडविक बंगलो में ये रुके थे, ये आप याद रखिए। और यहाँ पर ये क्यों आए थे? यहाँ पर ये आए थे वाई उस टाइम के वायसराय थे, उनके साथ भेंट करने के लिए ये आए थे। क्योंकि चैडविक फॉल कहाँ पर है? चैडविक फॉल डिस्ट्रिक्ट शिमला में स्थित है, ये आपको पता है। चैडविक फॉल के बारे में I hope कि आप लोगों को पता है। उसके बाद ट्वेंटी थर्ड जून 1945 से लेकर 17 जुलाई 1945 इस दौरान भी महात्मा गांधी ने विजिट किया। ये क्यों शिमला आए? ये शिमला आए थे वेवेल प्लान, जो उसके ऊपर डिस्कशन करने के लिए शिमला आए थे, तो वेबेल वेवेल प्लान के द्वारा जो था वो आए थे। अच्छा, लॉर्ड वेवेल जो है वो भारत के वायसराय रह चुके हैं। ये कब से लेकर कब तक भारत के वायसराय थे, ये जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। लॉर्ड वेवेल के बारे में पूछा जाता है exam में, बता दीजिएगा कमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है अपना ये ट्वेंटी सेकेंड मई से लेकर फोर्टीन मई नाइनटीन फोर्टी सिक्स इस दौरान जो था ये शिमला आए। देखो यहाँ से हम एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन भी डिस्कस करेंगे, कल आपको यहाँ से एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन भी यहाँ से रिलेटेड डिस्कस करेंगे। सेकेंड मई से लेकर फोर्टीन मई जो इन्होंने विजिट किया था, सेकेंड मई को जब ये आए तो ये कैबिनेट मिशन के ऊपर चर्चा करने के लिए आए थे, ठीक है। कैबिनेट मिशन के ऊपर चर्चा करने के लिए ये आए। अब कमेंट करके बता दीजिए कि कैबिनेट मिशन जो था वो भारत कब आया था, ठीक है। कैबिनेट मिशन भारत कब आया ये आप कमेंट करके बता दीजिए। और 14 मई 1946 में जब आए तो ये क्रिप्स मिशन के ऊपर बातचीत करने के लिए यहाँ पर आए थे, ठीक है। ये भी आपने जाना। देखिए महात्मा गांधी जो थे, महात्मा गांधी एक इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे। मतलब आप कह सकते हैं कि जब इनको राष्ट्रपिता का दर्जा दिया तो किसने इनको राष्ट्रपिता का दर्जा दिया था, ये कमेंट करके बताइए कि राष्ट्रपिता का दर्जा महात्मा गांधी को किसने दिया था। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा। तो महात्मा गांधी जब भी शिमला आते थे तो ये अपना अधिक समय जो था वो भजन कीर्तन में ही बिताते थे। देखो एक बार की बात है, ये मतलब मैंने कहीं पर पढ़ा था कि जब महात्मा गांधी एक बार शिमला आ रहे थे तो उस टाइम जो बिलासपुर के राजा थे आनंद चंद, बिलासपुर के राजा आनंद चंद जो थे उनकी बारात चली हुई थी। तो महात्मा गांधी उनकी बारात के पीछे पीछे चले हुए थे। जब वो मॉल जो है अपना रिज जो है, तो रिज के समीप महात्मा गांधी चले हुए थे और बिलासपुर के अंतिम राजा जो थे वो राजा आनंद चंद थे ना, तो आनंद चंद की बारात के पीछे पीछे भी महात्मा गांधी चले। इतना था कि जब महात्मा गांधी शिमला आते थे तो लाखों की संख्या में लोग इकट्ठा होते थे, ये लोगों को एड्रेस करते थे और जो ये कह देते थे वो मतलब पत्थर की लकीर होता था, ठीक है। तो महात्मा गांधी इतनी ह्यूज पर्सनैलिटी थे कि हर एक बार बंदा जो था इनकी बात मानता था, इनके दर्शन करने के लिए लोग आते थे। तो इस तरह के लीडर पहले हुआ करते थे। तो ये हमने महात्मा गांधी के बारे में जाना, महात्मा गांधी के शिमला दौरे के बारे में जाना। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching the video.